हेलो गाइज, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे चैनल Learn Of Techno पर। डियर फ्रेंड, जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारा वन लाइनर MCQ की सीरीज है वो चल रही है। आठ से नौ क्लासें वो इसकी हो चुकी हैं। पहले का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल पर आपको वन लाइनर MCQ के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप पहले के सारे वीडियो वो देख सकते हैं। और डियर फ्रेंड, ये वन लाइनर MCQ की सीरीज है वो अगर आप हमारी कंप्लीट सीरीज है वो देख लेते हैं तो आपकी सिक्सटी परसेंट है वो बेसिक क्लियर हो जाएगा। यानी जिस स्टूडेंट को जीरो लेवल तक आता है उसका सिक्सटी परसेंट क्लियर यहाँ से हो जाएगा वन लाइनर MCQ से। इस चीज़ की मैं आपको गारंटी देता हूँ। ठीक है, वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। और इसके साथ में हमारा चैनल है ITI स्टूडेंट के लिए डेडिकेटेड चैनल है, तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर आपको टेक्निकल जॉब रिक्वायरमेंट की भी जानकारी मिलती रहती है। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, मीट्रिक माइक्रोमीटर के थिम्बल पर 0.001 मिलीमीटर की ग्रेजुएशनें बनी होती है। जो हमारा मीट्रिक माइक्रोमीटर होता है उस पर जो ग्रेजुएशन बनी होती है वो मिलीमीटर में बनी होती है। और थिम्बल की बात कर रहे हैं तो थिम्बल को 50 बराबर भागों में डिवाइड करा किया हुआ रहता है, यानी कि एक भाग का मान है वो 0.01 मिलीमीटर होता है। ये इसका मीट्रिक माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट होता है, यानी कि इसको मीट्रिक माइक्रोमीटर का अल्पतमांक भी बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है इसमें, जिस वर्नियर कैलिपर के मेन स्केल के 19 मिलीमीटर को 20 बराबर भागों में बांटकर वर्नियर स्केल बनाया जाता है। यानी वर्नियर कैलिपर में क्या होती है, एक मेन स्केल होती है, एक वर्नियर स्केल होती है। ठीक है, तो उनके दोनों के बीच का अंतर है वही क्या होता है, लीस्ट काउंट होता है। तो इसमें क्या दिए है कि मेन स्केल के 19 भाग है और वर्नियर स्केल के क्या है, 20 भाग है, तो उसका लीस्ट काउंट है वो 0.05 मिलीमीटर होगा। ये यहाँ पर है ना पॉइंट आने वाला है। ठीक है डियर फ्रेंड, ये जीरो नहीं रहेगा, यहाँ 0.05 मिलीमीटर आएगा। ये जीरो से 50 लिखा हुआ है, ये गलती से लिखा गया होगा। ठीक है, तो क्या है कि मेन स्केल के 19 भाग और वर्नियर स्केल के 20 भाग अगर वर्नियर कैलिपर में दिए हुआ है तो उसका जो लीस्ट काउंट है उसको कैसे निकालेंगे, तो एक बटे बीस कर देंगे और उसको भाग दे देंगे, तो 0.05 मिलीमीटर हमारा निकल कर आता है। वही क्या होता है, वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट कहलाता है। यानी कि वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट 0.02 मिलीमीटर भी होता है, 0.01 मिलीमीटर भी होता है और 0.05 मिलीमीटर भी होता है, लेकिन ये डिपेंड करता है इसकी वर्नियर स्केल के ऊपर। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, एनीलिंग का मुख्य उद्देश्य मशीनेबिलिटी में सुधार लाना होता है।
यानी कि जो मशीनेबिलिटी हम करते हैं, तो यानी कि कोई चीज़ है वो हार्ड है, कुछ और है, या उस पर हमने क्या किया, कार्य किया तो उसमें आंतरिक स्ट्रेटेस स्ट्रेसेस आ गए, तो उसको मशीनिंग योग्य, दोबारा मशीनिंग करने योग्य बनाने के लिए क्या करते हैं, हम एनीलिंग करते हैं। वहीं पे एक नॉर्मलाइजिंग प्रोसेस भी होता है। तो नॉर्मलाइजिंग प्रोसेस में क्या होगा, हमारी धातु है वो सॉफ्ट हो जाएगी, यानी कि जो स्टार्टिंग में थी उसके बाद उसमें हमने ऑपरेशन किया, उस पर हीट ट्रीटमेंट किया, तो जो उसमें चेंजेस आए वो सब क्या हो जाएंगे, चेंजेस है वो हट जाएंगे। जो स्ट्रेटेस है, स्ट्रेसेस जो उसमें आए हैं, जो तनाव आए हैं, जो खिंचाव आए हैं, वो सब दूर करेंगे। और धातु जो स्टार्टिंग में हम लेकर आए थे, जो नॉर्मल अवस्था में थी, वही नॉर्मल अवस्था में वापस आ जाती है, उसको नॉर्मलाइजिंग कहते हैं। और एनीलिंग में क्या है, मशीनिंग योग्य सुधार लाने के लिए, ताकि उस पर कोई भी मशीनिंग ऑपरेशन है वो हम कर सकें, इसके योग्य बनाने के लिए उसको एनीलिंग की जाती है। नेक्स्ट इसमें दिया हुआ है फाइव एस का तात्पर्य सोर्ट, सेट, साइन, स्टैंडर्डाइजेशन और सस्टेन से है। यानी कि फाइव एस में क्या होते हैं, पांच एस होते हैं, जो जापान की अवधारणा है। आजकल क्या है, हर जगह इसका फाइव एस का यूज होने लगा है, चाहे हमारी ITI की वर्कशॉप हो, चाहे हमारी कंपनी की वर्कशॉप हो, चाहे हम जहाँ गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं वहाँ की हो। यानी कि सौ फ्लोर पे फाइव एस का है वो बहुत ही ज़्यादा यूज किया जाता है। इससे क्या होता है कि एक स्टैंडर्ड मेंटेन बना रहता है, सब कुछ साफ़ सुथरा रहता है, हर चीज़ें वो अच्छे से रखी हुई मिलती है और एक्सीडेंट होने की संभावना है वो बहुत ही कम हो जाती है। तो फाइव एस में पाँच एस क्या होते हैं, पहला होता है सोर्ट, दूसरा होता है सेट, तीसरा होता है साइन, चौथा होता है स्टैंडर्डाइजेशन और पांचवा होता है सस्टेन। ठीक है, तो ये क्या है, फाइव एस हैं। अब इसके एडवांटेज क्या है, तो आगे इसमें नेक्स्ट में दिया हुआ है फाइव एस सिस्टम का लाभ उत्पादकता बढ़ाना है। ठीक है, तो फाइव एस सिस्टम से क्या प्रॉफिट हमें मिलता है, उत्पादकता में वृद्धि होती है, एक्सीडेंट वगैरह नहीं होते हैं। ठीक है, रखी हुई चीज़ें वो साफ़ सुथरी होती है और देखने में भी सुंदर लगती है। ठीक है, नेक्स्ट इसमें क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट इसमें दिया हुआ है फर्स्ट एड बॉक्स को आसानी से पहुंचने वाले स्थान में रखना चाहिए। यानी कि जो हम फर्स्ट एड बॉक्स है वो वर्कशॉप वगैरह में रखते हैं, सौ फ्लोर पे फर्स्ट एड बॉक्स रखते हैं, तो वो ऐसी जगह होना चाहिए जहाँ तक क्या है कोई भी है वो आसानी से पहुँच सके, यानी कि वहाँ तक जाने का रास्ता वो क्लियर होना चाहिए। ये ना हो कि किसी मशीन के ऊपर लगा हुआ है पीछे की साइड में, तो वहाँ पर जाने में या पहुँचने में फर्स्ट फर्स्ट एड बॉक्स है वो निकालने में परेशानी हो रही है। ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जहाँ पर फर्स्ट एड बॉक्स लगा हो वो रास्ता बिल्कुल क्लियर होना चाहिए ओनली फर्स्ट एड के लिए। ठीक है, नेक्स्ट इसमें दिया हुआ है क्लास ए प्रकार के फायर एक्सटिंग्विशर में फोम, पानी, ड्राई केपल का प्रयोग है वो किया जाता है। यानी कि फायर है वो चार प्रकार की होती है, class A, class B, class C और क्लास डी। ठीक है, अलग अलग प्रकार की फायर होती है। क्लास ए में हमारा लकड़ी है, कोयला है, रबर है, इसके अलावा कागज़ है, कपड़ा है, ये सब चीज़ें आती है। ठीक है, क्लास बी फायर की अगर हम बात करें तो क्लास बी फायर में ऑयल आता है। क्लास सी की बात करें तो गैस आती है और क्लास डी फायर में इलेक्ट्रिक फायर आती है। ठीक है, इनको बुझाने के लिए अलग अलग फायर एक्सटिंग्विशर है वो यूज किए जाते हैं। तो वहीं पे क्लास ए की बात करें तो यहाँ पर फोम फायर या फिर पानी है या फिर ड्राई केमिकल है, ये सब यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट इसमें दिया हुआ है निचले स्तर के करंट से बिजली का झटका लगने से व्यक्ति अपना संतुलन है वो खो देता है और गिर जाता है। यानी निचले स्तर का करंट लगने की बात क्या है, जहाँ पर क्या है कि लो वोल्टेज का करंट अगर लगता है, ठीक है, तो वहाँ पर क्या है कि जो व्यक्ति होता है वो अपना संतुलन खो देता है। यानी कि अचानक से बिजली का झटका लगता है तो उसका बैलेंस है वो बिगड़ जाता है और जो जिस पर्सन को करंट लगता है वो नीचे गिर जाता है। ठीक है, अगर हाई वोल्टेज का करंट लग जाता है तो अचानक से क्या हो जाती है, उसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, तो उसी चीज़ों के बारे में बताया है, फायर से भी हमें सॉरी करंट से भी बचकर रहना चाहिए। नेक्स्ट इसमें बात करें तो चीजल के पॉइंट कटिंग पॉइंट एंगल को वेज एंगल के रूप में भी जाना जाता है। चीजल के कटिंग पॉइंट एंगल को वेज एंगल के रूप में जाना जाता है। इसका क्या मतलब होता है, जैसे चिपिंग हम करते हैं तो उसका पॉइंट है वो आगे से क्या करते हैं, तेज धार वाला बनाते हैं। सॉफ्ट धातुओं के लिए पॉइंट एंगल है वो कम रखा जाता है और हार्ड मेटल होता है उसके लिए पॉइंट एंगल है वो ज़्यादा रखा जाता है। ठीक है, तो उसको क्या है, वेज एंगल के रूप में भी जाना जाता है। वेज एंगल भी उसको बोल सकते हैं चेजल के कटिंग एंगल को। ठीक है, नेक्स्ट इसमें दिया हुआ है बेंच वाइज के स्पिंडल पर स्क्वायर थ्रेड बनी हुई होती है। बेंच वाइज जो हमारी होती है उसकी स्पिंडल पर स्क्वायर थ्रेड होती है, लेकिन क्विक रिलीज बेंच वाइज की बात करें तो वहाँ पर बटरेस थ्रेड कटी हुई होती है। ठीक है, बटरेस थ्रेड होती है वो स्क्वायर थ्रेड को ही मॉडिफाई करके बनाया जाता है। ठीक है, वैसे अगर नॉर्मली पूछें तो बेंच वाइज में स्क्वायर थ्रेड कटी होती है। लेथ मशीन की बात करें तो स्क्वायर थ्रेड कटी होती है। जैक वगैरह की बात करें तो वहाँ पर क्या है, स्क्वायर थ्रेड कटी हुई होती है। लेकिन लेथ मशीन के स्पिंडल यानी कि लीड स्क्रू की अगर हम बात करें तो वहाँ पर एक में थ्रेड कटी हुई रहती है, लेकिन वो भी क्या है, स्क्वायर थ्रेड को मॉडिफाई करके एक में थ्रेड बनाया जाता है। वैसे ही क्विक रिलीज बेंच वाइस में जो बटरस थ्रेड कटी होती है उसको भी मॉडिफाई करके बनाया जाता है। इसके अलावा बटरेस थ्रेड आपकी कटी होती है जो माइक्रोमीटर होता है उसके अंदर, उसके अंदर कहाँ पर कटी होती है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, मैं आपको इतना बता देता हूँ कि माइक्रोमीटर में भी बटरेस थ्रेड कटी हुई होती है। कहाँ पर कटी हुई होती है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। ठीक है, अगर आपको नहीं मिल पाता है तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैसेज कीजिएगा, आपको इसका रिप्लाई वो ज़रूर मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है हेक्सा ब्लेड को प्राय हाई कार्बन स्टील से बनाया जाता है। हेक्सा ब्लेड है वो high carbon steel, high speed steel से बनाया जाता है। इस हेक्सा ब्लेड को भी ऑल होल्ड और फ्लेक्सिबल हार्ड दो तरीके से हम हार्ड करते हैं, यानी कि एक तो केवल दांतों वाले भाग को हार्ड करते हैं, दूसरा होता है कि पिन होल को छोड़कर बाकी पूरे भाग को हार्ड किया जाता है। पिन होल को हम हार्ड क्यों नहीं करते हैं, ताकि उसमें क्या है लगने वाले झटके वो पिन होल है वो आसानी से सहन कर सके। ठीक है, तो एक जो फ्लेक्सिबल हार्ड होता है उसमें ओनली दांतों वाले भाग को हार्ड किया जाता है और ऑल होल्ड होता है उसमें पिन होल को छोड़कर बाकी पूरी बॉडी को हार्ड एंड टेम्पर है वो कर दिया जाता है। ठीक है, एक स्प्रिंग टेम्पर भी होता है जिसमें आगे वाला भाग यानी कि दांतों वाले भाग को हार्ड किया जाता है और पीछे वाले भाग के यानी कि किनारे को है उसको ओनली हार्ड किया जाता है, तो वो स्प्रिंग टेम्पर कहलाता है। नेक्स्ट हमारा हेक्सा कटिंग मशीन में कटिंग प्रेशर है वो हाइड्रोलिकली प्राप्त किया जाता है। जो हेक्सा कटिंग मशीन होता है उसमें कटिंग प्रेशर यानी कि फोर्स लगता है जिससे क्या हमारा ब्लेड है वो नीचे की तरफ प्रेशर डालता है, तो वो हाइड्रोलिक प्रेशर के द्वारा है वो सेट किया जाता है। जितना प्रेशर हम सेट करेंगे उसी के अकॉर्डिंग हमारे हेक्सा ब्लेड पर क्या रहेगा, प्रेशर लगेगा और उसी के हिसाब से वो कटिंग करता हुआ नीचे की तरफ चलता रहेगा। तो वो क्या वहाँ पर हाइड्रोलिक सिस्टम के द्वारा उसमें प्रेशर है वो दिया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट है मार्किंग मीडिया में कॉपर सल्फेट को सावधानीपूर्वक प्रयोग में लाना चाहिए क्योंकि ये जहरीला होता है। कॉपर सल्फेट होता है वो क्या होता है, जहरीला मार्किंग मीडिया होता है, तो इसको हमें सावधानी से आर्म जो हाथ में ग्लव्स वगैरह पहनकर इसको यूज करना चाहिए। ठीक है, और जो हमारे स्क्राइबर वगैरह होता है उसकी डोक पर है वो कॉपर सल्फेट है वो लगा हुआ न रह जाए, इस बात का भी हमें ध्यान रखना चाहिए। अगर लग जाए तो उसको क्या है साफ़ करके उसके बाद रखना चाहिए क्योंकि ये जहरीला होता है जिससे हमें नुकसान हो सकता है। वहीं पर पूछा जाता है जैसे ये कॉपर सल्फेट दे रखा है, एक पूछा जाता है कि पर्शियन ब्लू के बारे में, तो पर्शियन ब्लू है वो हमारा सूखने में ज़्यादा समय लेता है, ठीक है, उस पर मार्किंग की लाइनें अच्छी आती है। और एक होता है सेलुलोज लेकवर, तो सेलुलोज लेकवर है वो जल्दी सूखने वाला मार्किंग मीडिया है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ पर्शियन ब्लू की, तो पर्शियन ब्लू है वो देरी से सूखने वाला मार्किंग मीडिया है। कॉपर सल्फेट होता है ये जहरीला होता है और चौक पाउडर का प्रयोग हम कास्टिंग वगैरह की सरफेस पर करते हैं। ठीक है, तो ये चार प्रकार के मार्किंग मीडिया होता है जिनके बारे में ज़्यादातर पूछा जाता है। चारों को मैंने आपको क्लियर कर दिया है। ठीक है डियर फ्रेंड, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हर शाम आठ बजे विजिट करना ना भूलें। Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।